नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Worlds Green में। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ गर्मियों में गमलों में लगाए जाने वाले flowers के बारे में कि आप कौन-कौन से flowers को गर्मियों के मौसम में गमलों में लगा सकते हैं और गमलों में ये अच्छे ग्रो करेंगे और काफ़ी अच्छे फूल देंगे। तो पहला फ्लावर जो आता है हमारा, वो आता है टिथोनिया, यानी मैक्सिकन सूरजमुखी के नाम से इसको हम जानते हैं। इसके फूलों का रंग पीला, सफ़ेद, नारंगी और बहुत सारे कलर में ये पाया जाता है। इनको हम बीजों से लगाया जाता है। इनके फूलों का साइज पाँच से पंद्रह सेंटीमीटर तक का होता है। इनके फूलों को खाद की कोई आवश्यकता नहीं होती और फूल काफ़ी अच्छी मात्रा में खिलते हैं और काफ़ी सुगंधित होते हैं। तो इनको आप गमले में ईजिली लगा सकते हैं गर्मियों के मौसम में। दूसरा आता है इस कैटेगरी में आपका, वो आता है बेलसम, यानी चिरामिस या गुल मेहंदी के नाम से इसको जानते हैं। इनके फूलों का रंग लाल, पीला, सफ़ेद और गुलाबी होता है। बीजों से इसको हम उगाते हैं। ये गर्मियों में बहुत अच्छे खिलते हैं। इनके पौधे के मुरझाने के बाद इनमें इलायची जैसे फल आते हैं, जिन-, जिनमें इनके बीज होते हैं और बीजों को निकाल के आसानी से इनको आप नेक्स्ट सीज़न में उगा सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा ग्लेडेरिया। इसको हम 40 से 45 डिग्री तक कैम टेम्परेचर पे आराम से उगा सकते हैं। इसका पौधा 40 से 50 डिग्री तक के टेम्परेचर में ख़राब नहीं होता और एक साथ इसमें 100 फूल खिलते हैं। इसके फूलों का रंग लाल, पीला, सफ़ेद, गुलाबी होता है। इसको हम बीजों से उगाया जाता है। ये सूरजमुखी वैरायटी का पौधा होता है। साइज जो पौधे का होता है 1 से 3 फीट होता है। ये गमले में काफ़ी अच्छे खिलते हैं और कटिंग फ्लावर के रूप में इनको यूज किया जाता है। तो इस फ्लावर को भी आप गमले में आसानी से गर्मी के मौसम में लगा सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा डेजी यानी गुलबहार। इसके फूलों का रंग सफ़ेद, गुलाबी, लाल होता है। इसको हम बीजों से उगाया जाता है। ये भी सूरजमुखी फूल के पौधे का जैसे वैरायटी का पौधा होता है। इसको भी हम कट फ्लावर के रूप में यूज होता है। काफ़ी सुगंधित पौधा होता है। इसके फूलों में काफ़ी सुगंध आती है, तो इसको भी आप अपने गार्डन में अपने गमलों के अंदर आसानी से लगा सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा Gomphera यानी मखमली के नाम से जाना जाता है। इसका पौधा 40 से 50 डिग्री तक ख़राब नहीं होता। इसके पौधे का के फूलों का रंग होता है लाल, पीला, सफ़ेद, गुलाबी, बैंगनी आदि कलर में ये पाया जाता है। इसको हम बीजों से आसानी से लगा सकते हैं और बहुत सुगंधित होते हैं इसके फ्लावर। और इनके फ्लावर का जो साइज़ होता है वो होता है 4 सेंटीमीटर और जो पौधे का साइज़ होता है वो 2 फीट तक का हो सकता है। इसको हम गमले में आसानी से लगा सकते हैं, तो इसको भी आप गर्मी के मौसम में गमले में आसानी से लगा सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा Sunflower यानी सूरजमुखी।
मार्च से अप्रैल मई तक के महीने में आप इसको गमले में आसानी से लगा सकते हैं। फूलों का रंग पीला, नारंगी और बहुत कलर में ये पाया जाता है। ये बहुत अच्छी वैरायटी का पौधा होता है और इसके फूल काफ़ी अच्छे खिलते हैं। इनको हम बीजों से उगाते हैं। इनके बीज खाने लायक होते हैं। इसको आप अप्रैल में लगाएँ और पूरी गर्मी आपको ये काफ़ी अच्छे फूल देगा। तो और फूल काफ़ी सुगंधित होते हैं, तो इसको भी आप अपने गार्डन में गमलों में आसानी से लगा सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा लाजवंती यानी छुई मुई। रंग हमारा गुलाबी, पीला, बैंगन। इनके फूलों का रंग गुलाबी, पीला, बैंगनी होता है। इन्हें टच मी नोट और किस मी नोट के नाम से भी जाने जाता है। इन्हें हम बीजों से लगाते हैं। इन्हें हम गमलों में आसानी से लगा सकते हैं और ये पूरी गर्मी काफ़ी अच्छे तरीके से और इन्हें पूरी गर्मी हम अपने गार्डन में लगा सकते हैं और काफ़ी अच्छे हमें फूल देते हैं, flowers देते हैं। तो इनको भी आप गमले में आसानी से लगा सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा Gerbera. इनके फूलों का रंग होता है गुलाबी, सफ़ेद, लाल, नारंगी कलर के flowers इसमें आते हैं। इनको हम कट फ्लावर के रूप में यूज होता है। इनको बीजों से लगाया जाता है। फूल काफ़ी आकर्षित होते हैं। फूल खिलने के बाद जल्दी से मुरझाते नहीं हैं, तो इस फ्लावर को भी आप गर्मी के मौसम में गमलों में आसानी से लगा सकते हैं। नेक्स्ट आता है बरसाती लिली यानी रेन लिली। इनके फूलों का कलर होता है पीला, सफ़ेद, गुलाबी और बहुत सारे कलर में ये पाया जाता है। इनके फूल बड़े नाजुक होते हैं बट काफ़ी सुंदर होते हैं। एक पौधे में एक फूल आता है और एक ही दिन रहता है। इसको हम बीजों से उगा सकते हैं और फूल जो और जो पौधे का ग्रोथ होती है काफ़ी तेज़ी से होती है। इस पौधे को डेली वाटरिंग चाहिए और इनके जो फूल होते हैं काफ़ी सुगंधित होते हैं। तो इस फ्लावर को भी आप गर्मी के मौसम में अपने गार्डन या गमलों में आसानी से लगा सकते हैं। नेक्स्ट आता है लहसुन बेल यानी फॉल्स गार्लिक। इसके फूलों का रंग हल्का नीला बैंगनी होता है। लहसुन की स्माइल आने की वजह से इसके लहसुन बेल के नाम से भी जाना जाता है। ये ढेर सारे गुच्छों में खिलते हैं और बहुत खूबसूरत होते हैं। इन्हें हम गमलों में आसानी से लगा सकते हैं। इसको हम कटिंग और Seeds दोनों से उगा सकते हैं अपने गमलों में, अपने गार्डन में, और गर्मियों के मौसम में आप अपने गमलों में इस फ्लावर को लगा सकते हैं। नेक्स्ट आता है जो हमारा इस कैटेगरी में आता है वो आता है चटकनी यानी रुइलिया। इसको हम वाइल्ड Petunia के नाम से भी जाना जाता है। इसको हम बीजों से उगाते हैं और गमले में काफ़ी अच्छा खिलता है। इसके फूलों का रंग हल्का नीला होता है। फ्लावर का जो साइज़ होता है पाँच सेंटीमीटर होता है। ये गर्मियों में बहुत ज़्यादा खिलते हैं और तेज़ी से ग्रो करते हैं। इनके फूलों की खुशबू बहुत अच्छी होती है। तो इस फ्लावर को भी आप अपने गार्डन में या गमलों में आसानी से लगा सकते हैं और गर्मी में बहुत सारे फूल पा सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा चंगेरी ऑक्सलिस।
इसके फूलों का रंग सफ़ेद, गुलाबी और पीला होता है। ये ओल्ड वर्ल्ड खिलते हैं। इसे तीन पत्ती घास के नाम से भी जाना जाता है। इन्हें हम ग्राउंड कवर के तौर पे लगाया जाता है। इन्हें हम अपने गमलों में या ग्राउंड में दोनों में लगा सकते हैं। ये बीजों से उगते हैं और ये फूल सदाबहार की तरफ के फूल होते हैं। एक बार इनको अपने गार्डन में लगा दीजिए, अपने गमलों में लगा दीजिए और ये फिर हमेशा के लिए आपके गार्डन में और गमलों में रहेंगे और आपको काफ़ी अच्छे फूल देंगे। तो ये थे कुछ flowers जिनको आप गर्मी में अपने गमलों में आसानी से लगा सकते हैं और अपने घर में और बालकनी में जहाँ पे भी आपने गमले रखे हैं, आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा सुगंधित और काफ़ी अच्छा सुंदर आपको ये फूल देंगे। और तो इन फूलों को आप अपने गार्डन में या गमलों में आसानी से लगा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you.